हेलो एवरीवन, आज जो है आप लोगों का साइंस का क्लास लगने वाला है। कल हमने इंग्लिश का फर्स्ट लेसन किया था, आज हम लोग साइंस का पहला लेसन कर रहे हैं। तो हम लोग का साइंस का जो पहला लेसन ये CLASS 5 के स्टूडेंट्स के लिए है, मैं बता दूँ। CLASS 5 के ये जो आपके सामने स्लाइड दिख रहा है, ये CLASS 5 के साइंस के बुक का पहला लेसन का पहला पेज है, जो कि आपका ये स्लाइड सामने आ रहा है। और ये है रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स, यानी कि पौधों में प्रजनन, इसी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं कि आखिर ये दिया क्या है। बोल रहे हैं क्या कि पौधे जो हैं वो पूरी दुनिया में उगते हैं। Plants are major part of, यानी कि हमारे आसपास जो है पौधे हमारे जो भी इन्वायरमेंट है उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। पौधे जो हैं वो हमें आपको भोजन देते हैं, लकड़ी देते हैं, कई प्रकार के रेशे इनसे हम लोगों को प्राप्त होते हैं। इनसे जो है हम लोगों को चाय से लेके <clears throat> तंबाकू से लेके कहवा, बहुत सारी चीज़ें जो हैं इनसे हमें प्राप्त होती हैं। यहाँ तक कि जो सांस लेने की हम लोगों को ऑक्सीजन की ज़रूरत है वो भी जो है हम लोगों को हरे पौधों से ही प्राप्त होती है। बोलते हैं क्या कि plants of new trees are only trees not only increase forest wealth but also help to check soil erosion as well. बोलते हैं क्या कि जो जब sorry planting of new trees दिया हुआ पे, बोलते हैं क्या कि जब हम लोग नए पेड़ लगाते हैं तो इससे न सिर्फ आपको जो आपको जंगल वन का जो अब हमारे पास वेल्थ है, जो धन है, उसमें बढ़ोतरी होती है, बल्कि जो है इससे हम लोगों का जो मिट्टी का कटाव है वो भी रुकता है। प्लांट्स में एक यानी कि ये जो पौधे हैं वो हमारी दुनिया को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाते हैं। Thus we find that it is necessary, इसीलिए जो है हम हमको इस बात का जो है <clears throat> पता चलता है इन सारी चीज़ों से कि पौधे जो हैं वो आपको बहुत ही ज़रूरी हैं धरती पर। पौधों का उगना धरती पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम लोग जो हैं आपको सीड के बारे में वी ऑलरेडी नो, यानी कि हम लोगों को पहले से ही पता है कि पौधे जो होते हैं वो आपको बीज से ही उगते हैं, सीड से ही उगते हैं। यानी कि ना सिर्फ सीड से, कभी-कभी क्या होता है ना कि आपको सीड के अलावा पौधे जो होते हैं वो स्टीम, रूट या लीफ वगैरह से भी उग जाते हैं। जैसे कि देखते हो आप गुलाब का पौधा जब लगाने जाते हो तो आप क्या करते हो, उसका सीड थोड़े खोजते हो, किसी दूसरे गुलाब के एक छोटा सा स्टीम को काट कर और उसको लगा देते हो और उसी में से नया पौधा जन्म ले लेता है। तो पौधे जो हैं वो स्टीम से भी ग्रो करते हैं, रूट से भी ग्रो करते हैं, लीफ से भी ग्रो करते हैं। अब जो है हम लोग थोड़ा पढ़ लेते हैं कि आखिर ये पौधे जो हैं सीड से कैसे ग्रो करते हैं। अगर जो है इफ़ यू ईट, अगर जो है आपने एप्पल खाया होगा या ऑरेंज तो आप खाते ही हो, तो ये सारी चीज़ों के जो है आपने सीड देखे होंगे। जो नए पौधे होते हैं can grow from these seeds, यानी कि नए पौधे जो होते हैं वो इन्हीं बीजों से आपको उगते हैं। आपने कभी भी बीज को अगर ध्यान से देखा होगा तो आपको देखने के लिए मिला होगा कि ये जो होता है ऑब्जर्व दैट सीड, देख, देखिए ज़रा ये कैसा दिखता है। यहाँ पे आपको बगल में चित्र भी दिया गया है, तो देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। Not only sorry not all seeds grow into new plants. देखिए सबसे पहली बात तो सारे के सारे सीड से पौधे नहीं उगते हैं, ठीक है। Some seeds are eaten up, यानी कि कुछ जो आपके बीज होते हैं उनको आपके कीड़े मकोड़े या फिर चिड़िया वगैरह खा जाते हैं। कुछ जो होते हैं वो हवा या फिर बारिश वगैरह से बर्बाद हो जाते हैं। वहीं कुछ जो होते हैं उनको पर्याप्त मात्रा में एयर, वाटर या फिर आपको जो भी वार्मथ होता है, जो आपको फेवरेबल कंडीशंस होते हैं ग्रो करने के लिए, वो नहीं मिल पाता है, जिसके कारण सारे सीड जो होते हैं वो आपके ग्रो नहीं कर पाते हैं। अगर कोई सीड जो है वो सर्वाइव करता है <clears throat> एंड गेट्स और उसको जो है पर्याप्त मात्रा में जल, आपको हवा और बाकी सारे फेवरेबल कंडीशंस अवेलेबल करवाए जाते हैं तो उस सीड से जो है आपको छोटा सा पौधा निकल जाता है। अब थोड़ा सा हम आप लोगों को सीड के स्ट्रक्चर में बता देते हैं। देखिए यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ दिया हुआ है सीड। जब आप क्या कीजिएगा, सेम का वो बीज होता है ना, उसको बीच में से काटिएगा ना तो आपको बड़ा ही ईजिली ऐसा कुछ देखने के लिए ये वाला फिगर मिलेगा। देखिएगा इसके ये जो आपको छोटा सा ये जो बाहर वाला <clears throat> आवरण है, सबसे बाहर वाला, इसको हम लोग सीड कॉट कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपको ग्रीन कलर से दिखाया हुआ है <clears throat> ये जो पार्ट होता है, और यहीं से जो है आपको एक पौधा निकलता है जिसको हम लोग आपको एपिकॉटिल कहते हैं, ठीक है। एपिकॉटिल जो होता है वो आपको समझिए कि वहीं से आपको वो एक तरीके से रूट होता है पौधे का, जो यहीं से रूट का जन्म होना शुरू होता है। इसके अलावा जो है जहाँ से नए पौधे का यानी कि शीर्ष भाग निकलना शुरू होता है वो होता है हाइपोकॉटिल। और आपको सॉरी सॉरी हाइपो हाइपोकॉटिल जो होता है वो बीज का ब्रांच होता है और रेडिकल जो होता है वो आपको नया शीर्ष निकलना शुरू होता है रेडिकल से। यानी कि अगर आपसे कोई पूछेगा कि सीड के कौन से हिस्से से नया पौधा निकलता है तो हम क्या कहेंगे, रेडिकल से निकलता है। और जो बीच वाला भाग होता है बड़ा सा, उसको हम लोग कॉटिलोडन कहते हैं। इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं लोग कॉटिलोडन को, इसको हिंदी में कॉटिलोडन के लिए एक शब्द आता है जिसको हम लोग बोलते हैं एक, एक पुंज, समथिंग लाइक that, बीज पत्र, हाँ सॉरी, कॉटिलोडन को हम लोग बोलते हैं बीज पत्र। तो ये जो होता है हम लोग का बीज पत्र होता है। सीड्स जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री, जिसके बारे में आप लोगों को आगे के क्लासेस में पढ़ने के लिए मिलेगा। अभी फ़िलहाल हम लोगों के लिए इतना ही <clears throat> सफिशियंट है। अब आता है हम लोगों का जर्मिनेशन। जर्मिनेशन का मतलब होता है मुकुलन, यानी कि कैसे जो है कोई भी सीड जो है वो आपको बदलता है पौधे में, उसको हम लोग देख लेते हैं। वो प्रक्रिया जिसके द्वारा जो आपको सीड होता है वो छोटे से आपके पेड़ में बदल जाता है, छोटे से पौधे में बदल जाता है, उसी प्रक्रिया को हम लोग जर्मिनेशन कहते हैं। जो ये आपको सीड का विकास होता है सीडलिंग के रूप में, छोटे से पौधे के रूप में, ये जो होता है आपको एक सिंगल स्टेप प्रोसेस नहीं है, यानी कि ऐसा नहीं है कि अचानक से बीज लगा और अचानक से पौधा निकल गया। इसमें कई सारे छोटे छोटे आपके डेवलपमेंट के स्टेजेस शामिल होते हैं। यानी कि जब जो इससे पहले कि कोई पौधा जो है वो फुली ग्रो हो, इसके पहले जो है उसको कई सारे स्टेजेस से होकर गुजर गुजरना पड़ता है और उन्हीं सारे स्टेजेस के बारे में जो है यहाँ पर आपको दिया हुआ है। देखिए एक सीड जो है सबसे पहले तो उसको हम लोग मिट्टी में लगाते हैं एक बीज को, उसके बाद जो है उसको हम लोग रोज़ पानी देते हैं ताकि वहाँ की मिट्टी जो है नम रहे और वो नमी के कारण जो होता है उसमें से जो है अंकुरण होना शुरू होता है उस सीड में। उस सीड को जो है आपको पर्याप्त सॉरी फेवरेबल कंडीशन मिलता है और उतना आपको गर्माहट वार्मथ वगैरह मिलता है, सनलाइट मिलता है जिसमें वो जर्मिनेट करता है। उसके बाद जो सीड होता है देखिए यहाँ पर हम मिट्टी दी, इस वाले ये जो छोटा सा ये जो है इसको हम लोग आपको पानी वगैरह दिए तो ये हल्का सा जो है ग्रो किया और थोड़ा सा जो है इसमें से रेडिकल निकलना शुरू हुआ, देख रहे हो आप। तो यहाँ से जो है अब आपको आता है कि द सीडलिंग ब्रेक्स, यानी कि यहाँ से जो है आपको सीड कोट ब्रेक करके और थोड़ा सा सीडलिंग जो है वो बाहर आता है और वहाँ से जो है आपको <clears throat> It obtains first it obtains food first from cotyledon and then from the soil. यानी कि जो आपको शुरू में जो छोटा सा पौधा निकलता है उसको अपना खाना पहले तो कॉटिलोडन से ही यानी कि बीज पत्र से ही लेना पड़ता है और बाद में जो है वो अपना भोजन मिट्टी से लेता है। इसके अलावा जो सीडलिंग होता है वो आपको रूट या फिर शूट में डेवलप, रूट और शूट में डेवलप हो जाता है और जो सीडलिंग मतलब छोटा सा जो पौधा होता है वो और ज़्यादा आपको और उसकी पत्तियाँ वगैरह आने लगती हैं तो वो आपको एक बड़े पौधे के रूप में विकसित हो जाता है। अब देखिए ये जो है बोलता है कि हम not all seeds grow into plants, यानी कि सारे के सारे जो सीड्स होते हैं वो आपको प्लांट्स में नहीं बदलते हैं। कुछ सीड्स होते हैं जिनको जो है आपको जानवर डैमेज कर देते हैं या इंसेक्ट्स डैमेज कर देते हैं या फिर विंड या वाटर की वजह से जो है वो डैमेज क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। कुछ जो होते हैं उनको अप्रोप्रिएट कंडीशन नहीं मिलता है ग्रोथ के लिए। कुछ सीड्स जो होते हैं वो आपको एक क्या होता है कि बहुत ज़्यादा एक दूसरे के पास आ, आ जाते हैं ना, गिर जाते हैं, इस वजह से भी ग्रो नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनके उनको पर्याप्त मात्रा में जो है चीज़ें नहीं मिल पाती हैं ग्रो करने के लिए, न्यूट्रिशन वगैरह। कुछ such seeds compare with each other, यानी कि उनके पास जो है फूड की अवेलेबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है दूसरे सीड्स की अपेक्षा, जिसके कारण जो है वो आपको स्टार्व कर जाते हैं। मतलब कि स्टार्व करना मतलब होता है भूखों मरना, मतलब उनको न्यूट्रिशन नहीं मिलता है तो वो सीड क्या हो जाएगा, भूखों मर जाएगा। इसके अलावा होता है टू अवॉइड ग्रोइंग, यानी कि ऐसी यही कारण है कि हम लोग जो है सीड को क्या करना चाहिए, दूर दूर लगाना चाहिए, इसको अवॉइड करना चाहिए कि सीड जो है वो पास पास लगे, क्योंकि जब पास पास होंगे तो उनके पास जो है <clears throat> विंड वाटर या एनिमल्स जो होते हैं वो आपको उनको स्कैटर करने का काम करते हैं। तो स्कैटर कर दिए तब तो ठीक है, लेकिन नहीं किए तो उनको जो है आपको कमी हो जाएगी बाकी सारे न्यूट्रिएंट्स की। ये जो आपके हम मैंने अभी भी एजेंट्स के बारे में बात किया, विंड वाटर या फिर एनिमल्स, ये एजेंट्स होते हैं सीड डिस्पर्सल के। सीड डिस्पर्सल का मतलब होता है आपको बीज को एक जगह से दूसरी जगह छींटना, एक तरीके से कह सकते हैं जो आपको बीज को स्प्रेड करने की प्रक्रिया होती है उसी को हम लोग सीड डिस्पर्सल कहते हैं। ये एजेंट्स जो होते हैं ये इसको सीड को डिस्पर्सल करने का काम करते हैं। अब थोड़ा हम देखते हैं कि डिस्पर्सल क्या होता है। तो वो प्रक्रिया जिसके द्वारा जो है बीज को चारों तरफ आपको छींटा जाता है मदर प्लांट से, उसी को हम लोग डिस्पर्सल कहते हैं। डिस्पर्सल जो होता है वो आपको हवा, पानी, जानवर या फिर एक्सप्लोजन यानी कि फटने से भी होता है। In order to facilitate dispersion by, यानी कि आपको जब आप दूसरे एजेंट्स के द्वारा यानी दूसरे आपके <clears throat> बाहरी तत्वों के द्वारा जब आपको डिस्पर्सल होता है तो many seeds and fruits have developed special features. इस डिस्पर्सन के कारण जो है कुछ आपके खास गुण भी आ जाते हैं सीड्स में। लेकिन पहले जो है हम लोग थोड़ा देख लेते हैं कि क्या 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 स्पेशल फीचर्स हैं जो आपके डिस्पर्सल ऑफ सीड के एजेंट्स हैं, यानी कि कौन कौन सीड को डिस्पर्स करता है और उसके क्या क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहला जो एजेंट है वो है हम लोग का एनिमल्स यानी कि जानवर। ह्यूमन बींग और दूसरे जानवर जो हैं वो क्या करते हैं, फल को खाते हैं और सीड को फेंक देते हैं। तो वहीं जो है जानवर आपके फल को खाएंगे और सीड को इधर उधर फेंक देंगे। तो इस तरीके से क्या होगा कि उनमें से कुछ सीड जो है वो क्या कर जाएगा, <clears throat> इधर उधर तो एक कुछ तो चला गया और कुछ सीड उनके बॉडी में भी चला जाता है जो उनके एक्सक्रीटा के साथ कहीं और चला जाएगा। तो इस तरीके से जो है अलग अलग जगह पर वो सीड को क्या कर दिए अन अनकॉन्शियसली जो है वो उसको हर जगह छीट दिए, उसको चारों तरफ जो है छिटक दिए और इस तरीके से जो है आपको अलग अलग जगह मिल गया सीड्स को जर्मिनेट करने के लिए। कुछ ऐसे भी सीड्स होते हैं जिनमें आपकी हुक्स या स्पाइंस होते हैं, जिसमें जिसको कट जिसमें कांटा जैसा होता है और वो ना उस पर आप चलिएगा तो वो आपके पैर में चिपक जाएगा। तो क्या होगा कि जब जब कोई जानवर जैसे मान लीजिए चल रहा है, उसके पैर में कोई सीड चिपक गया, फिर वो गया वहाँ से उठा, वो चिपका और फिर कहीं और जाके वो बैठ गया, तो बैठेगा तो वहाँ पर वो सीड वहाँ से उसके पैर में से गिर गया नीचे। तो इस तरीके से जो है आपको सीड डिस्पर्सल का ये भी एक तरीका हो गया। दे स्टिक टू <clears throat> वही चीज़ दिया हुआ है कि दूसरी जगह पर जाके वो गिर जाते हैं स्टिक होकर। उसके बाद दूसरा एजेंट है हम लोग का विंड। विंड जो होता है, some seeds are very light. क्या होता है कि कुछ जो आपके सीड्स होते हैं वो बड़े ही आपके <clears throat> हल्के होते हैं। जैसे कि गर्मी के दिन में आप लोग देखते होंगे एक वाइट कलर का उड़ता हुआ आता है जिसको आप जिससे आप लोग खेलते भी हो बहुत ज़्यादा, और जनरल आम बोलचाल की भाषा में बच्चे उसको मामा जी मामा जी कर कर भी बुलाते हैं। तो वो जो होता है एक प्रकार का असल में सीड होता है जो कि हवा के द्वारा बहा कर लाया जाता है। प्रकृति ने जो है आपको उनको कुछ ऐसे ऑर्गन्स दिए हैं, देखिएगा उसमें जो है आपको विंग्स जैसा लगा हुआ रहता है हेयर, जो कि आसानी से हवा के द्वारा वो उड़ता है। तो इस तरीके से जो है उसका सीड एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है तो उसका सीड डिस्पर्सल हो जाता है। इसके जो है आपके कुछ एग्जाम्पल्स नीचे दिए हुए हैं, जैसे कि कॉटन का सीड भी जो है वो आपको इसी तरीके से डिस्पर्स होता है। आ, वो जो आपको मैंने बताया गर्मी के दिन में जो उड़ कर आता है <clears throat> मैदर सीड, वो भी इसी के एग्जाम्पल हैं। अब जो है हम लोगों का वाटर, तो वाटर वाटर जो है हम लोग का नेक्स्ट एजेंट है सीड डिस्पर्सल का। जो seeds of plants that grow near water and water plants are dispersal are are dispersal by water sorry. तो जो आपके ऐसे पौधे जो कि आपको प्लांट में या फिर वाटर प्लांट्स या फिर वाटर बॉडी के आसपास उगते हैं, तो उनका जो सीड के डिस्पर्सल करने का काम होता है, यानी कि बीज को छींटने का काम होता है, वो आपको पानी के द्वारा ही होता है। जैसे कि मान लीजिए कि एक लोटस को हम लेते हैं। लोटस क्या होता है, आपको स्पंजी होता है, वो आपको पानी पर फ्लॉट करता है। कोकोनट ट्री जो होता है, कोकोनट ट्री वो आपको समुद्र के आसपास उगता है, ठीक है। तो क्या होगा कि उसका बीज जो है वो पानी में गिर जाएगा और वो पानी के साथ बहते हुए जो है किसी दूसरी जगह पर चला जाएगा। तो इस तरीके से जो है उसके सीड का डिस्पर्सल हो जाता है। तो इसी विंड एक तो यहाँ से आप, यहाँ पे आप देख रहे हो कि वाटर भी जो है वो डिस्पर्सिंग एजेंट का काम कर रहा है। नेक्स्ट एजेंट है एक्सप्लोजन। देखिए एक्सप्लोजन के द्वारा भी होता है। जैसे मान लीजिए कभी कभी किसी किसी पौधे में क्या होता है ना कि आपको <clears throat> जब फल पक जाता है तो वो पूरा फूल जाता है और वो फूल के फट जाता है। तो जब वो फटता है ना तो काफ़ी ज़्यादा फोर्स के साथ फटता है, जिसके कारण उसके बीज जो है चारों तरफ जाके छिटक जाते हैं। जैसे कि बलसम का या पॉपी का या फिर पी का जो मटर वगैरह का पौधा होता है, उसका जब बीज फटता है ना तो दूर तक बर्स्ट वो बर्स्ट करके फिर छिटक जाता है और इस तरीके से जो है उसका सीड डिस्पर्स होता है। अब देखिए growing new plants root stem and leaves, यानी कि नए पौधों का उगना और उसके आपके जड़ के बारे में, तने के बारे में और पत्तियों के बारे में हम लोग को पढ़ना है। We can also grow new plants. अब देखिए हम लोग को पता है कि हम लोग जो है नए पौधों को उगा सकते हैं उनके जड़ के द्वारा, उनके स्टीम के द्वारा, उनकी पत्तियों के द्वारा। अब ये अभी तक तो हम लोग सीड से उगा रहे थे भाई कि चलो भाई बीज लगा दिए और हम लोग का बीज से जो है आपको जर्मिनेट होकर सीडलिंग निकला, सीडलिंग से प्लांट और प्लांट से जो है ट्री बन गया। लेकिन अब जो है हम लोग देखते हैं कि ये जो कभी कभी देखते हो ना आप, जैसे रोज वाला मैंने एग्जाम्पल बताया कि स्टीम ही लगा दिए और उससे पौधा बन गया, तो ये जो प्रक्रिया होती है इसको हम लोग वेजिटेटिव प्रोपोगेशन बोलते हैं, यानी कि कायिक प्रवर्धन बोलते हैं। जैसे कि हम लोग देखते हैं सबसे पहले जो है आपको न्यू प्लांट्स फ्रॉम रूट्स दिया हुआ है, यानी कि आपको सबसे पहले हम देखते हैं कि किस चीज़ का हम लोग आपको पौधा लगाएँ जो कि आपको रूट से उगता है। तो सबसे पहले जो है जैसे मान लीजिए कि कैरेट है, ठीक है, आपने सबने खाया होगा, गाजर है या फिर रेडिश है या फिर सलजम है, ठीक है, ये सब जो होते हैं आपके <clears throat> इन सब इन सब के रूट्स को जब आप लगा देते हो, जैसे कि आपको देखना होगा, आपने कभी प्याज की खेती भी देखी, सॉरी आपने कभी सलजम की भी खेती देखी होगी, तो उसमें क्या किया जाता है कि आपको आ, आ, उसके जड़ को ही उठाकर और उसको सीधे मिट्टी में गाड़ दिए और उसी से जो है आपको नया पौधा निकल कर बाहर आ जाता है। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपको समझने के लिए जो है आपको एक्टिविटी भी दिया हुआ है, तो देखते हैं कि क्या दिया हुआ है। <clears throat> देखिए new plants from underground stem, यानी कि अंडरग्राउंड स्टेम से नए पौधे कैसे बाहर आते हैं। अंडरग्राउंड स्टेम्स हो गया, जैसे कि आपको अनियन हो गया या जिंजर हो गया या पोटैटो हो गया, ये सारे अंडरग्राउंड स्टेम है बेटा। देखिएगा इसको लोग कंफ्यूज करते हैं, आपसे पूछेंगे कि बताइए अनियन क्या है, तो आप तो सोचिएगा कि ज़मीन के नीचे उग रहा है तो वो तो जड़ हो गया, लेकिन एक्चुअल में वो जड़ नहीं होता है, वो अंडरग्राउंड स्टीम होता है, ठीक है। तो ये सारे जो अनियन है, जिंजर है या पोटैटो है, ये अंडरग्राउंड स्टीम है। पोटैटो और जिंजर के जो होते हैं आपकी देखिएगा कि निकल आते हैं आपके छोटे छोटे, उसमें अंकुरन होने लगता है और आइज़ उनको बोला जाता है जो उनमें निकलता है। छोटा सा आपको वो समझिए कि एक तरीके से सीडलिंग होता है और हर एक आई जो होता है वो आपको उसको अगर उसको सूटेबल कंडीशन दिया जाए तो वो ग्रो करके पौधे में बदल जाएगा। When these birds, यानी कि जब इनको हम लोग मिट्टी में प्लांट करते हैं तो वे जो है आपको नए पौधे के रूप में बदल जाते हैं। जैसे कि आलू के बारे में आपने सुना होगा या देखा होगा कि आलू को जब हम लोग बोते हैं तो क्या करते हैं कि जो आँख वाला आलू होता है उसको मिट्टी में गाड़ देते हैं तो उससे जो है नया पौधा आलू का निकल आता है। अब आता है न्यू प्लांट्स फ्रॉम स्टीम्स। अब स्टीम से कैसे नए पौधे उगते हैं, तो आपने जो है रोज़ का पौधा तो ज़रूर लगाया होगा, गुलाब का पौधा देखते हो, गुलाब का पौधा जब हम लोग लगाते हैं या हिबिस्कस का जो अड़हुल का होता है या फिर कॉटन या फिर शुगर, इन सब का जो है हम लोग सिर्फ तना काट कर लगा देंगे तो उससे नया पौधा उगाता है। तो नए पौधों को उगाने के लिए जो है हमें सिर्फ उनका तना काटना होता है और ये जो प्रक्रिया होती है इसको भी हम लोग वेजिटेटिव प्रोपोगेशन ही कहते हैं। प्लांट्स का प्लांट प्लांट स्टीम कटिंग, इसको जो है आपको क्या करना है कि एक्टिविटी के रूप में <clears throat> एक काम कीजिए कि आप अपना घर पे हैं तो किसी पौधे का स्टीम काट कर लगा लीजिए। आप रोज़ का लगाइएगा तो देखिएगा देखिएगा कुछ दिन के बाद जो है ना उसमें का आपको सैपलिंग उगना शुरू हो जाएगा और वो जो है धीरे धीरे आपको नया पौधा में बदल जाएगा। अब आता है न्यू प्लांट्स फ्रॉम लीव्स। पौधे इसके पत्ती से भी जो है हम लोग नया पौधा ग्रो कर सकते हैं। जैसे ब्रायोफिलम का पत्ता होता है ना, ब्रायोफिलम <clears throat> जो होता है एक प्रकार का आपको पौधा है, तो ये ब्रायोफिलम जो होता है वो आपको क्या कर उसके लीव को आप जब उखाड़ कर और उसको मिट्टी में जब प्लांट कीजिएगा नम मिट्टी में, तो उसमें से जो है धीरे धीरे आपको करके छोटा छोटा पौधा निकलने लगेगा। या मनी प्लांट से भी ऐसा, मनी प्लांट का भी होता है ऐसा। इसके अलावा होता है new plants from spores. Spores से भी जो है नए पौधे उग सकते हैं। कुछ पौधे होते हैं जैसे कि फर्न या मशरूम या मॉस, उनमें जो है फ्लावर नहीं होता है, ये सीड को प्रोड्यूस करते हैं और इनमें छोटे छोटे जो होते हैं आपके स्पोर्स होते हैं और इनका हर एक स्पोर जो है वो आपको नए पौधे को ग्रो कर सकता है, जैसे कि फर्न हो गया या मशरूम हो गया या मॉस हो गया। मॉस को बेटा हिंदी में भी जो है ना आपको मॉस ही वर्ड मिलता है साइंस के बुक में। अब आता है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर का मतलब होता है कृषि, ठीक है। Plants need to be grown on large scale. देखिए पौधों को जो है आपको जब हम लोग बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाते हैं किसी देश की पूरी की पूरी जनसंख्या के नीड को फुलफिल करने के लिए, तो इसी प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं एग्रीकल्चर यानी कि कृषि। कृषि में जो है क्रॉप प्रोडक्शन के लिए हम लोगों को खाद डालने की ज़रूरत होती है। आपके उर्वरक जैसे कि यूरिया हो गया या सल्फर फॉस्फेट हो गया या अमोनियम फॉस्फेट हो गया या नाइट्रेट हो गया, इन सबको मिट्टी में मिलाया जाता है। लेकिन ये ध्यान रखना चाहिए कि जब हम लोग मिट्टी में फर्टिलाइजर्स का यानी कि इन, इन, इन आपके रासायनिक उर्वरकों का <clears throat> इस्तेमाल करते हैं तो ये मिट्टी को नुकसान भी पहुंचाते हैं। इसीलिए जब हम, और अगर हम लोगों को पूछा जाए कि एक हेल्दी क्रॉप ग्रो, ग्रो करने के लिए कौन-कौन से कंडीशंस को हम लोगों को याद रखना चाहिए, तो क्या-क्या याद रखना चाहिए? हम लोगों को हमेशा जो है आपको हेल्दी और राइप सीड्स का यूज़ करना चाहिए, मतलब कि स्वस्थ और पके हुए बीजों का इस्तेमाल जो है वो कृषि के लिए करना चाहिए। इसके अलावा कृषि करने से पहले मिट्टी को पहले अच्छी तरीके से तैयार कर लेना चाहिए। मिट्टी में जो है हम लोगों का फर्टिलाइज़र ऐड करना चाहिए, यानी कि, अ, फर्टिलाइज़र या फिर खाद या फिर उर्वरक इस्तेमाल करना चाहिए। इरिगेट द सॉइल यानी कि मिट्टी को जो है सींचना चाहिए पानी से। और इसके अलावा जो है इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करना चाहिए। जो कीटनाशक या पीड़कनाशक होते हैं ना, जो पौधों को नुकसान देने वाले अवयव होते हैं, उनका इस्तेमाल करना चाहिए। दीज आर केमिकल्स यानी कि ये जो इंसेक्टिसाइड्स या पेस्टिसाइड्स होते हैं, कीटनाशक या पीड़कनाशक, ये जो होते हैं आपके क्रॉप्स पर स्प्रे किए जाते हैं, फसल पर इसको जो है छिड़का जाता है। अगर इसको सही तरीके से छिड़का गया तो जो आपके <clears throat> पौधे के ऊपर लगने वाले जो पीड़क होते हैं वो आपको ख़त्म हो जाते हैं, डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। लेकिन ज़्यादा मात्रा में भी इनका छिड़काव नहीं करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में छिड़काव करने पर ये पौधे को भी नुकसान पहुंचाने का कार्य करते हैं। अब आता है स्टेजेस ऑफ एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर में क्या-क्या करना पड़ता है, तो सबसे पहले तो एग्रीकल्चर में क्या करना होगा कि खेत को हम लोगों को जोतना होगा, प्लफ करना पड़ेगा। दूसरा स्टेज है एडिंग मैन्योर, यानी कि आपको उसमें खाद डालना पड़ेगा खेत में।
तीसरा स्टेज है हम लोग का सोइंग। सोइंग मतलब कि बीज को जो है हम लोगों को बोना होगा, ठीक है। उसके बाद आता है इरिगेशन। इरिगेशन मतलब कि सिंचाई करना होगा। और उसके बाद आता है स्प्रेइंग ऑफ पेस्टिसाइड्स, मतलब कि कीटनाशक या पीड़कनाशक का छिड़काव करना होगा क्रॉप को आपको इनसे बचाने के लिए पीड़क वगैरह से। और इसके बाद जो है हार्वेस्टिंग यानी कि कटनी होती है, जिसमें जो है फसल की कटाई की जाती है। अब आता है हम लोग का प्रोटेक्शन ऑफ क्रॉप्स, यानी कि हम फसलों की रक्षा कैसे कर सकते हैं। तो देखिए जो चिड़िया होती है या फिर जो कीड़े मकोड़े होते हैं, गिलहरी होती है, जो आपके छोटे मोल्स होते हैं, छछूंदर वगैरह, ये सारे जो होते हैं आपके फसल को खासा नुकसान पहुंचाते हैं। इसीलिए जो है हमें अपने फसलों को सुरक्षित रखने की आवश्यकता होती है कटाई से पहले और कटाई के बाद भी। तो कटाई से पहले तो हम लोग इनसे छुटकारा पाने के लिए इंसेक्टिसाइड्स या फिर पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल कर लेते हैं, यानी कि कीटनाशक या पीड़कनाशक का। <clears throat> वहीं अगर आपको कटनी के बाद अगर आपको इनको ये करना है, सुरक्षित रखना है, तो हम लोगों को इनको सही तरीके से स्टोर करके यानी कि सन, इनके, इनको रखने की व्यवस्था सही से करनी पड़ती है। कहीं भी रख देने पर जो है इनमें कीट लग जाते हैं और फिर जो है बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं फसल को, फसल के उत्पाद को। चलिए, तो यहाँ पर जो है आपका लेसन तो ख़त्म हो गया। अब जिन लोगों के पास बुक है बेटा वो लोग जो है अभी मैं टिक द करेक्ट ऑप्शन करवा रही हूँ, वो लोग टिक मार लीजिए, और जिनके पास बुक नहीं है वो लोग वीडियो को पॉज करके जो है क्वेश्चन कॉपी कर लीजिए और कॉपी में उतार कर जो है आज आप लोग इसको याद कीजिए। आज के लिए यही <clears throat> आप लोग का रहेगा होमवर्क या फिर जो भी समझिए। We get oxygen from, oxygen हम लोग को किससे मिलता है? तो प्लांट्स से मिलता है, प्लांट्स के आगे टिक कर लीजिए। A baby plant is called, यानी कि एक छोटे से बेबी प्लांट को क्या कहते हैं? सीडलिंग कहते हैं, मैंने कई बार बताया, तो सीडलिंग या फिर सैपलिंग भी कहा जाता है। यहाँ पे सीडलिंग दिया तो सीडलिंग के आगे टिक कर लीजिए। इसके अलावा वह प्रोसेस जिसके द्वारा जो है सीड्स आपको बेबी प्लांट को प्रोड्यूस करते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो जर्मिनेशन कहते हैं। इसमें जर्मिनेशन के आगे टिक कर लीजिए। फोर नंबर में दिया हुआ है how we can grow potato plant, यानी कि पोटैटो प्लांट को हम लोग कैसे ग्रो कर सकते हैं? तो उसके स्टीम से ग्रो कर सकते हैं, स्टीम के आगे टिक कर लीजिए। इसके अलावा जो है बोल रहा है कि ब्रायोफिलम प्लांट में जो होते हैं, जो कलियां होती हैं वो कहाँ पाई जाती हैं? तो इसके लीव्स में पाई जाती हैं, तो उसको आप जो है लीव्स पर टिक कर लीजिए। अब आता है हम लोग का <clears throat> फिलअप, जिनके पास बुक है वो लोग भरते जाइए, नहीं है वो लोग आपको बाद में भी भर सकते हैं अपना, या फिर अपना अभी वीडियो पॉज करके उसको कॉपी में उतार लीजिए और तब भर के उसको याद कीजिए, थोड़ा सा मेहनत कीजिए। देखिए पहला दिया है if you eat an apple, यानी कि जब आप एप्पल या फिर ऑरेंज खाते हैं तो आपको उसके अंदर क्या मिलता है? सीड मिलता है, तो फर्स्ट वाला में सीड भर लीजिए। दूसरा दिया है कि कुछ सीड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? तो कुछ सीड्स जो होते हैं बहुत ही हल्के होते हैं, तो टू नंबर में लाइट भर लीजिए। थ्री नंबर में दिया हुआ है कि कौन सा फ्रूट जो होता है वो स्पंजी होता है, तो कौन सा फ्रूट स्पंजी होता है थोड़ा बताइए तो। <clears throat> A dash fruit is spongy, यानी कि किस चीज़ का जो फ्रूट होता है वो आपको स्पॉन्जी होता है, तो कोकोनट का फ्रूट जो होता है वो स्पॉन्जी होता है। फोर नंबर वाला में दिया है कि dash tree grows near the plant, किस नियर द वाटर, किसका पेड़ जो है, एक सेकेंड, थ्री नंबर में बेटा आप लोटस भरिए। स्पंजी जो होता है वो लोटस का फ्रूट होता है, तो एक्चुअली में लोटस फ्लावर है बट उसको जो है जो उसका प्रोडक्ट होता है ना प्लांट का, उसको हम लोग फ्रूट के रूप में टर्म करते हैं, इसीलिए यहाँ पर आप लोटस ही भरिए। थ्री नंबर वाला में आप लोटस भरिए। फोर नंबर वाला में बोल रहा है कि किसका पेड़ जो है वो पानी के पास उगता है, तो कोकोनट का पेड़ जो होता है वो समुद्र तट के आसपास उगते हैं, तो इसीलिए फोर नंबर में कोकोनट भर लीजिए। और फाइव वाला में दिया हुआ है कि प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए मिट्टी में क्या ऐड किया जाता है, तो मैन्योर ऐड किया जाता है, तो फाइव नंबर में आप मैन्योर भरिएगा। चलिए हम लोग आगे करते हैं ट्रू और फॉल्स। ट्रू और फॉल्स में दिया हुआ है कि कुछ पौधे जो होते हैं कैन ग्रो वेजिटेटिवली, यानी कि कुछ आ, कुछ पौधों को जो है हम लोग प्रवर्धन के द्वारा उगा सकते हैं, तो बिल्कुल उगा सकते हैं, उगाया था हमने, अभी अभी पढ़ा हमने कि रोज़ हो गया या पोटैटो वगैरह को कायिक प्रवर्धन से उगाया जाता है, तो ये ट्रू हो जाएगा। उसके बाद दिया हुआ है animal help in dispersal of seed, ये भी ट्रू हो जाएगा, जानवर मदद करते हैं सीड डिस्पर्सल में। कोकोनट जो होता है वो सैंडी सॉइल में अच्छा ग्रो होता है। <clears throat> हाँ ये भी सही है क्योंकि कोकोनट जो है वो ज़्यादा समुद्री एरिया में पाया जाता है। राइस और मेज जो होते हैं वो आपको विंटर क्रॉप्स है, नहीं ये जो है आपको <clears throat> राइस वगैरह जो है वो आपको गर्मी के जो बरसात, जनरली गर्मी में इनकी बुआई होती है और बरसात के बाद कटाई होती है, तो ये फॉल्स हो जाएगा फोर नंबर। और फाइव नंबर में दिया हुआ है कि a new bryophyllum plant grows from its stem, bryophyllum का जो पौधा होता है वो स्टीम से ग्रो करता है, तो ये भी फॉल्स है, ब्रायोफिलम का पौधा जो है वो लीफ से ग्रो करता है। इसके आगे आपका क्वेश्चन आंसर है, तो क्वेश्चन आंसर आप लोगों को नोट्स के रूप में मिल जाएगा आपके घर पे, तो उसका आप लोग टेंशन मत लीजिए, क्वेश्चन आंसर और वर्ड मीनिंग आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। फिलहाल आप लोग इतना ही रहने दीजिए, अब इसके आगे का जो है हम लोग कल फिर से कुछ नया चीज़ पढ़ेंगे। तब तक के लिए अपने घर पे रहिए और जो आप लोगों को कहा गया है काम वो करिए, <clears throat> पढ़ाई करिए। Thank you very much.